हुआ है हलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टो क्रेटिव अंशु का यूटूब चैनल तो फ्रेंड्स मैं आज कोई रेस्पी नहीं शेयर करने वाले हूं जस्ट अपना वो एक रूटीन दिखा रही हो हमको कि जैसे मैं आज सांबर डोसा बनाऊंगी तो उसके लिए देखी मैंने सांबर करने मैटीरियल बॉयल कर लिया है और यह थोड़ा सा थिक हो हुए है तो मैं यह देखे यह पतीले में पानी बॉयल कर लियो फिर इस मिक्चर को उसमें डाल दूंगी और यहां पे यहां पे देखी इमली भी हो रखी है मैंने जो कि अभी मैश करके सांबर में इसको अभी में अलो को फ्राइ करती हूं कि मसाला दोसा बनाना है तो उसके लिए आलो फ्राइ करने ज़ूर है और फ्रेंड्स यह है मॉम का इडली डोसा उत्तपम बैटर है जिससे की मैं बनाऊंगी तो मतलब मैं रैस्पी नी शेयर करूंगी और फ्रेंड्स मैं इसके साथ ना कोकोनेट चटनी भी बनाऊंगी तो उमीद है कि कोकोनेट चटनी तो सब को मालूम होगी बट फिर में थोड़ी सी रस्पी हल्की सी चेयर कर देती हूं कि मैं क्या-क्या डालोंगी फ्रेंट से देखिए पानी बॉल हो चुका है अम इसमें यह जो बॉल्ड वाला सांबर ह दालके फिर इसको मसाला बगार डालके वो करते हैं तो फ्रेंट से देखिए जो सांबर है यह बिल्कुल सही हो गया बस इसमें एक तड़का लगा लाए मैंने इसमें इमली बगार डालके इसको बॉल कर लिया है बस अब तड़के की त्यारी रह देए अब मैं इसको हटाक अब इसए अःगर है जो मैं डाब गोगे है आपाऊ है तो इसी तेम से पराइब मैं जाए है तो यहिशेटे है इस देखिपते के पाधे में तेखिए तो मैंने तो जब शिजल्ग खतब होने वाला तो पर देखिए निखां के रख लेति हैं कि ऐसे काम आजाते है ज़कि यह मैं तेज पत्ता इसमें डाल दूँ मैंने सांबर में भी ऐसे ड्राइड वाले ही डाले हैं क्योंकि मेरा पौधा वह बिल्कुली सूप चुका है इस ताइम मतलब पत्ते एक भी नहीं है उसमें और फ्रेंग से जादा फ्राई में करना है मतलब फ्रेंग हो जाए उसके ब संबर मसाला डाला है इस आलो वाले उसमें सांबर मसाला डालके नमक डाल भी इसमें पेस्ट के अपरिंगली नमर नमर भादों नहीं में तो फ्रेंप से देखि मेरे ओऊ अलू फ्राई हो चुक है आर्मोस और यह में चटनी बनारी हैं यह देखिए हरा धनिया है प्लेसे म हो भी देले सांबर में से बचाकर रखाए यह पानी भी कि दही सर्दियों में तो होती नहीं मतलब कम कंजम्शन होती है तो इसलिए इमली का पानी डालोगी कि क्यों हलकी से खटास होने चीज़ तो फ्रेंट्स यह बन चुका है यह मुझा दिया है अब ममी गई तो फ्रेंट से देखें आप मैं इसको ग्राइंड करके दिखाती हू तो फ्रेंट से देखें घर्मा करम सांबर करका लग चुका है और यह है मेरी चट्नी और जैसा कि आप लग देख रहे हैं मेरा तवा नौन स्टिक वाला रड़ी है विल्कुल बनने के लिए तो मैं एक आप लोगों को बना के दिखाती हूं देखें नी फ्रेंट्स आज आ नी घुन पाया अता नी क्यों नी बन पाना मुझे समाझ में नी आरी लेकिन फिर भी मैंने कर चलो साइज में छोटा है कम से कम ठीक तो है तो इस तरह से में आप मसाला डाल दूगी नहीं तो मेरा ना फ्रेंट्स जैसे बिल्कुल मार्केट स्टाइल होता है जो मैं अपना बोलते यह तो फ्रेंट्स यह मेरी आज की कंऊ डिनर जो कि मतलब वाजची ने खा लिया है मैं खारी हूं कि अमीद करते हूं कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो फ्रेंट्स अगर आप को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर एं सस्ट्राइब motivation एक मिल जाता है कि चलो भई किसे ने वीडि़ु देखिए तो सबस्क्राइब किया है चैनल को लाइक किया है वीडियो को लाइक कराओ जरूद फ्रेंड्स उमीद करते हैं कि मतलब आप लग को करेंगे चैनल को लाइक वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूब रगने हैं और friends, मैं से एक मिस्टेक हो गई कि मैं बार-बार कड़ी पत्य को तेज पत्ता बोल दीया वीडियो में गलती है दो तिक बार बोला और जीती बार मैंने बोला वो मैंने कड़ी पत्ता के जगह तेज पत्ता बोलती गई